तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के Geography के ट्वेल्व क्लास में। ट्वेल्व क्लास का आप पूछ रहे थे ना बाबू कि कौन सा Geography है सर, तो यहाँ देखिए बाबू, भारत लोग और अर्थव्यवस्था ये है जिसका आज फाइव लेसन हम लोग मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे और एक ट्रिक आपको बताने वाले हैं। अच्छा एक बात बताइए आप बाबू, लाइक तो देखिए जो लोग वीडियो देख रहे हैं मतलब बहुत अच्छा से लाइक कर रहे हैं, Gyapan Academy को सपोर्ट कर रहे हैं, ज्ञापन को आपन एकेडमी बना लिए हैं, बहुत खुशी हो रहा है बाबू, मेनी मेनी थैंक्स, मतलब बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है। लेकिन सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए, जितना अड़ोसन पड़ोसन जितना भी सबको जोड़िए ना, ठीक है। चलिए बिना देर के लेसन शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक ट्रिक समझते हैं। यहाँ पे हम पूरा का पूरा ये बना है आपको, देखिए इसको बनाने में बहुत मेहनत लगा है, सुनिए ध्यान से कि कौन सा फसल किस राज्य में होता है, यही आपको याद करना है, कौन सा फसल किस राज्य में होता है। तो ये याद करने का, राजस्थान में सरसों ज़्यादा होता है, ठीक है। जैसे आप पहले के ज़माना में राजा लोग ना बड़ी अय्यासी करते थे, क्या करते थे, बहुत ज़्यादा अय्यासी करते थे, मतलब रानी वानी रखते थे, इधर उधर शादी करते थे। तो आप हमसे आ करके मान लीजिए अपने टीचर से कंप्लेन किए, सर राजा लोग जो है ना बहुत अय्यासी कर रहे हैं, तो सर राजा लोग, तो सर से सरसों राजस्थान में होता है। कहाँ पे होता है, राजस्थान में। ये चीज़ें आप याद रखेंगे। अब बताइए कि राजा लोग तो अय्यासी करते ही थे, लेकिन एक और क्वालिटी उनमें था, ठीक है। जानते हो रात को अपने अपने रानियों के पास जब सोने के लिए जाते थे तो यहाँ समझिएगा वो किसी भी लड़की को बुला लेते थे, यानी कि कली को बुला लेते थे रात में, गुजरात से याद रात में कली को बुला लेते थे, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, यानी कि मूंगफली या कली कहाँ पे है, गुजरात में है, ठीक है। यहाँ पे अब बाजरा भी कहाँ पे है, यहाँ आपको क्या हो जाएगा, गुजरात में। अब बताइए कि किसी भी लड़की को कहीं भी बुला लोगे तो पक्का आप मार करेगी कि नहीं, मार तो करेगी, वार करेगी। क्या, जैसे ही उसको पास में बुलाओगे तो वार करेगी, पास में बुलाओगे तो क्या करेगी, वार करेगी। तो उसी के नीचे आ जाएगा, देखिए यहाँ पे महाराष्ट्र में कपास और ज्वार आ रहा है ना। यहाँ देखिए सर से बोले थे सरसों, कली को बुलाए थे, पास में बुलाए थे तो वार कर दी। तो याद हुआ, आपसे पूछेंगे ज्वार कहाँ है तो बोलेगा तीन नंबर, यानी कि यहाँ पे महाराष्ट्र में है। पास में तो पास में बुलाया था, तो पास में बुलाने पर वार हुआ था। याद रखिए महाराष्ट्र में ये दोनों चीज़ें होता है। अब यहाँ देखिए राजा कितना घटिया इंसान है ना, काफ़ी गिरा हुआ इंसान है राजा, ठीक है। तो काफ़ी काफ़ी गिरा हुआ इंसान है, नाटक कर रहा है ना, ठीक है। तो यहाँ देखिए काफ़ी से काफ़ी हो जाएगा गिरा, और गिरा का उल्टा थोड़ा पढ़िए तो रागी हो जाएगा, रागी। तो कॉफ़ी और रागी कहाँ पे, कर्नाटक में होता है। बहुत ज़्यादा नाटक कर रहा था तो कर्नाटक में होता है, ये चीज़ें आप याद रखेंगे। और रबड़ होता है केरल में। अब देखिए पश्चिम बंगाल में रटिए लीजिए, कोलकाता में चावल और जूट होता है। कोलकाता में क्या होता है, चावल और जूट होता है। ये चीज़ें आप दिमाग में बैठा लीजिए, कोलकाता में चावल और जूट होता है।
ठीक है, क्योंकि कोलकाता में मच्छी भात खाया जाता है, बड़ी मछली बनता है। आज जूट का मतलब चट्टी वाला बोरा देखे हो, जो आजकल देखना तुम गाय वगैरह के ऊपर फेंका जाता है ठंडा के मौसम में, या आलू का बोरा रखाते हैं, तो वो जूट से बना होता है। तो जूट भी इसी इलाका में समुद्र के किनारे पाया जाता है। गेहूं गन्ना उत्तर प्रदेश में, ग से गेहूं ग से गन्ना उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। और असम में, असम में चाय और पेट्रोलियम यानी कि सबसे ज़्यादा तेल वगैरह यहीं असम से निकाला जाता है, असम के डिगबोई से। तो चाय असम और कॉफ़ी कर्नाटक कर दिया तो कर्नाटक में, यह चाय यहाँ के कर्नाटक में क्या हो जाएगा, कॉफ़ी। ये आपको याद हो गया होगा तो आगे आपको समझ में आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भू उपयोग से संबंधित अभिलेख, जितना भी जमीन का नक्शा उक्सा होता है तो भू उपयोग से संबंधित जितना भी लेख होता है वो भू राजस्व विभाग, यही है। देखिए तो लेख यहाँ पे दिख रहा है ना आपको, बहुत अच्छा से यहाँ इमेज दिख भी रहा होगा आपको, ठीक है। तो यहीं पे आपको कौन सा हो जाएगा, भू राजस्व विभाग द्वारा भू अभिलेख लिखा, अभिलेख को रखा गया है भू भू राजस्व विभाग। यहाँ लिख भी दिए हैं। यहाँ देखिए कुल भौगोलिक क्षेत्र का सर्वेक्षण और मैप की बात करेगा तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग, और अभिलेख की बात करेगा अभिलेख, तो ये याद रखिएगा भू संरक्षण, भू संरक्षण भारतीय संरक्षण मैप रखता है या मैप बनाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जिस भूमि पर फसलें उगाई और काटी जाती हैं, सबसे ज़्यादा फसल उगाया और काटा जाता है उस भूमि को क्या कहते हैं, तो उस भूमि को यहाँ पे कहते हैं नवल बोया क्षेत्र। नवल बोया क्षेत्र किसे कहते हैं, जिस भूमि पर फसल उगाई जाती है, ठीक है। तो ये भी आपको याद हो गया होगा, कौन सा हम बोले हैं, नवल, नवल बोया क्षेत्र। यहाँ देखिए, यहाँ भी आंसर आपको पता हो गया, 2014-15 के अनुसार भारत में वन कितना परसेंट था। तो सुनिए, अगर हम बात करें जब अपना संविधान लागू हुआ उन सॉरी 1950, तो 1950-51 में, ठीक है, 17% वन था। कितना परसेंट, 17%। लेकिन 2014-15 में देखा गया तो 23.3% हो गया, लगभग 6 पॉइंट कुछ की वृद्धि हो गई है। कितनी की वृद्धि हो गई, 6 पॉइंट कुछ की वृद्धि हो गई। तो ये 2014-15 पूछा है, यहाँ लिख भी दिए हैं, 50-51 में 17 था और 14-15 में 23 था। अगर बात करें नीवल यानी कि बोया हुआ क्षेत्र, जिस जमीन पे अनाज उपजता है ना उसे कहते हैं नीवल बोया, ठीक है, नीवल बोया क्षेत्र बोलते हैं जहाँ पे अनाज उपजता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए, यहाँ 1950-51 में 47% अनाज होता था और यहाँ पे अगर बात करें 14-15 में तो 45% होता, सॉरी 41% और 45%, तो वृद्धि हुई है। उसके बाद से हम कृषि योग्य बंजर भूमि, इसका मतलब समझ रहे हो, यानी कृषि के योग्य है लेकिन लोग खेती करना छोड़ दिए, बंजर पड़ गया। तो पहले 8% था 51 में और 15 में हो गया 4%, यानी कि ये घट गया है। क्या हो गया है, घट गया है। चलिए गेहूं किस प्रकार का फसल है? तो गेहूं रबी फसल है। कौन सा? रबी। इसका ट्रिक बहुत ही शानदार है, यहाँ देखिए रबी फसल का ट्रिक पूरा का पूरा रबी। सर आप हमसे बोल रहे पता है सर केहू आरजू के प्यार में ना मशहूर हो गया, समझिएगा सर केहू आरजू के सच्चे प्यार में मशहूर हो गया, इसमें सभी रबी फसलें आ जाती हैं। और रबी फसल माने गेहूं, और गेहूं कब रोपाता है बाबू? ठंडा के दिन में ना, तो ये भी याद रखिएगा ठंडा का दिन कब से शुरू होता है, तो वही हो जाएगा नवंबर दिसंबर या अक्टूबर नवंबर। तो रबी फसल का समय अक्टूबर नवंबर होता है, कब होता है? अक्टूबर और नवंबर, ये भी आप याद रखेंगे अभी के मौसम से। सर केहू आरजू के सच्चे प्यार में मशहूर हो गया, सर से सरसों भी रबी फसल, गेहूं आलू सब अभी है ना रोपाता है जी, राई जौ चना, प्यार से प्याज हो जाएगा, मशहूर से मसूर हो जाएगा, ये सब रबी फसल है। तो ट्रिक शानदार लगा होना तो एक बार जो मशहूर हुआ है उसके पास भेज दीजिए, यानी सेशन को शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ गेहूँ आ रहा है ना, तो गेहूँ जैसे आएगा तो मार दीजिएगा रबी फसल, ठीक है। सरसों आएगा तो भी मार दीजिएगा रबी फसल, ठीक है। अब याद आप बताइए सरसों सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है, कमेंट में बताइए, क्योंकि सर से आप कुछ बोले थे, याद है ना ट्रिक। यहाँ देखिए, यहाँ के अनुसार यहाँ रबी फसल अक्टूबर से अक्टूबर में होता है खेती, या मार्च में गेहूं कटा जाता है, है कि नहीं। रबी फसल में शीत में होता है, नहीं ठंडा में। खरीफ फसल गर्मी के दिन में, खरीफ माने होता है पता है क्या, खरीफ माने धान वाला चीज़, तो जून में रोपाता है, गर्मी के दिन में धान रोपाता है, सितंबर में देखना अभी कटा है ना, सितंबर अक्टूबर में, ठीक है। या जायद फसल माने खीरा ककड़ी, ठीक है, ये भी गर्मी गर्मी शुरू हो जाता है उस वक्त, अप्रैल जून में ये हो जाता है। अब यहाँ पे देखिए ये वाला जो बाबू ट्रिक है वो था कि सर केहू आरजू के सच्चे प्यार में मशहूर हो गया। एक बार कमेंट कर दीजिए बाबू, एक बार कमेंट कर दीजिएगा सर केहू आरजू के सच्चे प्यार में मशहूर हो गया, तो आपको रबी फसल का ट्रिक याद हो जाएगा, तो खरीफ फसल वाला भी याद हो जाएगा, ठीक है। खरीफ फसल में एक बूढ़ऊ थे बाजार में, बड़ी शरीफ थे, लेकिन हुआ बाजार में मार, तो वही हुआ बाजार में वार हुआ और काका के पास गन था चला दिया। इससे आपको पूरा का पूरा खरीफ फसल का ट्रिक याद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? खरीफ फसल का ट्रिक याद हो जाएगा। तो बाजार से बाजरा भी है, ज्वार से वार से ज्वार हो जाएगा, काका से मक्का हो जाएगा, पास से कपास हो जाएगा, गन्ना गन से गन्ना हो जाएगा, और ये चावल हो जाएगा, च से चन्ना भी हो जाएगा। ये सब जितनी भी चीज़ें दिया गया है ये सब खरीफ फसल है, आप याद रख लीजिएगा, ये खरीफ फसल है, ठीक है। चलिए फटाफट अब यहाँ पे क्वेश्चन को देखा जाए। विश्व में चावल उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो दो नंबर स्थान है, दूसरा है, एक नंबर पे चाइना है, चावल सबसे ज़्यादा होता है, और दो नंबर पे चावल इंडिया में होता है, वो भी इंडिया में सबसे ज़्यादा चावल कहाँ होता है? तो भारत के मैप में यहाँ बंगाल देख रहे हो ना, बंगाल वाली बड़ी चावल खाती है, ठीक है। यहाँ देखिए चावल यहाँ पे यहाँ लिख लिख भी दिए हैं, यहाँ पे देखिए चावल उत्पादन में प्रथम स्थान चीन और दूसरा स्थान कि, किसका है? भारत का है। इक्कीस पॉइंट दो प्रतिशत पूरे विश्व में, विश्व के हिसाब से भारत में चावल होता है इक्कीस एक दो एक दो, इतना प्रतिशत चावल होता है। यहाँ देखिए, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? हरित क्रांति का मतलब एकाएक खूब ज़्यादा फसल हो गया तो एकदम खुश हो गए। आपसे कभी दिमाग में सोचे बाबू क्रांति किसे कहते हैं? क्रांति माने मार झगड़ा मत समझिएगा, बहुत <laughs> स्टूडेंट यही समझते हैं, आप लोग यही समझ रहे होंगे, ठीक है। लेकिन क्रांति का मतलब होता है कोई भी चीज़ ज़्यादा बढ़ जाना क्रांति कहलाता है। जैसे मान लीजिए कि घर में मार हो गया तो घर की क्रांति हो गया, उसी तरह हरियाली ज़्यादा बढ़ गया तो हरित क्रांति हो गया था। कब? तो ये पैंसठ से अड़सठ के बीच में पंजाब और हरियाणा में खूब ज़्यादा खाद का इस्तेमाल हुआ, हाइब्रिड का बीज डलाया और टेक्निकल तकनीकी से मशीन वशीन से खेती किया गया तो खूब ज़्यादा उत्पादन हुआ और उत्पादन बढ़ने से पूरी हरियाली छा गई, इसीलिए इसे हरित क्रांति कहते हैं। उन्नीस सौ पैंसठ और अड़सठ के बीच में ये हुआ था। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, हरित क्रांति के जनक भारत में एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? एम एस स्वामीनाथन। इसको थोड़ा सा रट लीजिए, याद कर लीजिए, ठीक है, एम एस। लेकिन विश्व की बात करें तो नॉर्मन बोरलॉग, कौन? बोरलॉग, बोरलॉग याद रखो, विश्व में हरित क्रांति के जनक, ये याद रख सकते हैं। इसमें क्या होता है कि उपज अच्छी होती है, अच्छी किस्म की हाइब्रिड की बीज होती है, ट्रैक्टर, सिंचाई की सभी चीज़ों की व्यवस्था से हरित क्रांति हो जाता है, यानी अनाज ज़्यादा उपज हो जाता है। 2015 के अनुसार भारत विश्व का कितना प्रतिशत गेहूं उत्पादन किया है? ठीक है, ये बोला है 2015 के हिसाब से। ऑप्शन यहाँ पे आपको दिया है ए बी सी डी, तो यहाँ ऑप्शन में हो जाएगा ग्यारह पॉइंट तीन प्रतिशत चावल सॉरी गेहूं उत्पादन हुआ है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ देख लीजिए, सबसे ज़्यादा गेहूं कहाँ होता है? सबसे ज़्यादा गेहूं गेहूं और गन्ना यूपी में होता है, उत्तर प्रदेश में। ये आप याद कर लीजिए, गेहूं और गन्ना, इसीलिए गेहूं या गेहूं का कटोरा कह सकते हो, उत्तर प्रदेश को कहा जाता है। अगर बात करें पूरे भारत में जितना भी बोया गया क्षेत्र है, बोया गया का मतलब होता है जहाँ जहाँ खेत रोपाया है, ठीक है, उसमें चौदह परसेंट क्या होता है? गेहूं होता है। क्या होता है बाबू? गेहूं होता है, ये आप याद रखेंगे। और एक बात करें कि सोलह पॉइंट पाँच परसेंट मोटा अनाज होता है, जिसमें ज्वार पाँच पॉइंट तीन परसेंट, सबसे ज़्यादा ज्वार महाराष्ट्र में होता है। आपको मैप में हम दिखाए थे कि जब राजा पास में बुलाए थे तो वार हो गया था, तो कपास और ज्वार दोनों महाराष्ट्र में पाया जाता है, मुंबई वाला इलाका, ठीक है। यहाँ पे ट्रिक आप देख लीजिएगा, देखिए यहाँ पे महाराष्ट्र राजा पास में बुलाए थे किसको? कली को, कली को बोले जरा, तो बाजरा हो जाएगा, जरा कली पास में आओ तो कहाँ पे? रात में बुलाए थे तो गुजरात में हो जाएगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए ये कौन सा क्वेश्चन है? हाँ, सबसे अधिक कौन से राज्य में ज्वार होता है? तो महाराष्ट्र, आपका टिक कर लीजिएगा।
आप कमेंट कीजिएगा तो आपको आंसर याद हो जाएगा। अभी कमेंट कीजिए तो फटाफट कि खरीफ फसल को याद करने का ट्रिक क्या था। खरीफ काका के पास गन वाला, वही बताइए। किस फसल की खेती से मिट्टी की उर्वरकता बढ़ती है? पता है सब फसल जब रोपिएगा ना तो उसमें का उर्वरक उपजाने की शक्ति को खींच लेता है फसल, लेकिन कुछ ऐसे फसल हैं जो ज़मीन में उपजाने की शक्ति को बढ़ाता है, तो वो हो जाएगा दाल। और वो भी दाल में सबसे अच्छा दाल कौन? अरहर का दाल। अरहर का दाल, रहर का दाल भी कह सकते हो, जो कि उसके अंदर नाइट्रेट होता है जल में, जो पूरा यूरिया आपको देना नहीं पड़ेगा, उसी से आपको यूरिया मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन आजकल अरहर हो कहाँ रहा है, तो यहाँ दाल देख सकते हैं, इसमें आप पहचान सकते हैं अरहर कौन है, ये वाला बाबू अरहर है, ठीक है। यहाँ देखिए सबसे ज़्यादा अरहर कहाँ होता है, तो अरहर भी महाराष्ट्र में ही होता है। जहाँ ज्वार होता है, जहाँ कपास होता है, वहाँ अरहर भी होता है। अगला क्वेश्चन दस नंबर देखिए, सर्वाधिक मूंगफली भारत के किस राज्य में पाया जाता है? तो आपको बताए थे ना, रात में जरा कली को बुलाओ तो रात में, बताए थे आपको ट्रिक, तो उसी से याद रखिए, जरा कली को रात से गुजरात में हो जाएगा। कहाँ हो जाएगा? गुजरात में मूंगफली, टाइम पास मूंगफली, ठीक है। अगर सेशन अच्छा लगे तो शेयर कीजिए। आपको लग रहा है ना कि मेहनत हुआ है बाबू, तो मेहनत हुआ है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, अब क्या करें, आप कैसे बोलें कि सेशन को शेयर कर दीजिए, आप लोग मायूस नहीं होने दीजिए। देखिए ये मेरी गारंटी है बाबू, देखिए आपका टेंशन पूरा का पूरा हम लेके चल रहे हैं कि कंप्लीट हम करेंगे, ठीक है, ये मेरी गारंटी है। तो एक काम आप मेरे लिए कीजिएगा, बताइए, एक काम अगर कीजिएगा तो प्लीज़ इसको कम से कम अपने जो भी पड़ोसन अड़ोसन है उसको शेयर करने के लिए हम नहीं बोलेंगे, चलो छोड़ो शेयर करने के लिए एक बार स्टेटस डाल दो, ठीक है, और लिख दो शेयर टू ऑल, ठीक है, अच्छा रहेगा, ठीक है। और अब ये उसके लिए थैंक्स बोल दे रहे हैं। सबसे ज़्यादा सरसों, तो सर राजा से कंप्लेन किए हो ना, मतलब सॉरी सर से कंप्लेन किए हो राजा के बारे में राजस्थान। सोयाबीन मध्य प्रदेश में होता है, आपको पता है सबसे ज़्यादा प्रोटीन सोयाबीन में होता है। जो लोग जिम करते हैं ना, तो जिम करते हैं तो प्रोटीन खाते हैं, अरे सोयाबीन का बीज फुला के खाओ ना, बॉडी सिक्स एप्स दिखेगा, सिक्स पैक दिखेगा, ठीक है। जो मध्य प्रदेश में, तो आपका शरीर का जो बॉडी का पैक बनता है वो मध्य में बनता है कि नहीं, बीच में, तो मध्य प्रदेश में सोयाबीन होता है सबसे ज़्यादा। चलिए, कपास किस प्रकार का फसल है? तो काका के पास खरीफ फसल हो जाएगा, काका के पास गन था चला दिया, तो ये हो जाएगा आपका कपास, ठीक है। चलिए, सर्वाधिक कपास कहाँ पाया जाता है? गुजरात और महाराष्ट्र में पाया जाता है। झूठ गलती हो गई, झूठ नहीं होगा, जूट सबसे ज़्यादा पाया जाता है, जूट और चावल पश्चिम बंगाल, बंगाल वाली जूट और पश्चिम बंगाल। सर्वाधिक गन्ना ब्राजील में पाया जाता है और दो नंबर पे भारत है बाबू। कितने नंबर पे भारत है? दो नंबर पे भारत है। उसमें भी गन्ना सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में पाया जाता है।
यहाँ देखिए, भारत में चाय की खेती की शुरुआत असम में कब से हुई थी? तो 1840 में हुई थी। कब हुई थी? 1840 में वहाँ चाय की खेती होना शुरू हो गया था। असम के ब्रह्मपुत्र, आप देखे होंगे इधर से जब ये मैप आप बनाते हैं ऐसे सेवन सिस्टर वाला ऐसे बनाते हैं ना, तो यहाँ ब्रह्मपुत्र नदी आती है, तो ब्रह्मपुत्र नदी की यहाँ पे है असम, यहीं पे असम की घाटी में ये होता है, ठीक है। चाय निर्यात में भारत दूसरे स्थान पर है, प्रथम स्थान पर चीन है। लेकिन अगर चाय उत्पादन का बात करें कि सबसे ज़्यादा चाय कहाँ होता है, तो भारत में होता है। कहाँ पे होता है? भारत में। तो कहिएगा सर तो फिर निर्यात में अगर हम कहीं भेज रहे हैं तो कम क्यों भेज रहे हैं? पता है सब हम लोग चाय पी जाते हैं। देखिएगा अगर कोई घर पे मेहमान आए ना, चाय बनाओ जी, चाय बनाओ रे, ऐसा होता है ना, ऐसा होने लगता है। तो इतना ना हम लोग चाय पीते हैं कि चाय पीते पीते ख़त्म हो जाता है, बेचने का नौबतें नहीं आता है, ठीक है। तो ये कंडीशन हो जाता है। एग्ज़ाम आपका बाबू नज़दीक है, चुपचाप रज़ाई में घुस जाइए और बढ़िया से तैयारी कीजिए, एकदम वीडियो देखते रहिए, ठीक है। देखिए अब जितना ठंडा बढ़ेगा ना तो उतना आलस आएगा। और एक और चीज़ आपको बता दे रहे हैं, जितना एग्ज़ाम नज़दीक आता है उतना तबीयत खराब होता है, ये हम लिख के दे रहे हैं, तबीयत खराब होना ही कितना भी बच जाओ। तो बाबू आपसे रिक्वेस्ट है, पता है क्या कीजिए कि आप नाक बांध करके कहीं जाइए, क्योंकि नाक और मुंह के जरिए हवा अंदर प्रवेश करेगा और बीमारी का शिकार हो जाइएगा। चलिए अब चाय की बात कर ले तो कॉफ़ी की भी बात कर लें, ठीक है। तो आपको बताए थे ना, नाटक, कर्नाटक में कॉफ़ी काफ़ी गिरा हुआ इंसान है, तो गिरा से रागी भी और कॉफ़ी कर्नाटक में होता है। देखो कॉफ़ी की तीन प्रकार का किस्म होता है, तीन टाइप का कॉफ़ी होता है। कौन कौन टाइप है? तो एगो अरेबिका, और अब याद रहेगा, एगो रोबास्ता और तीसरा लिबेरिका, जिसमें अरेबिका अरब वाला भारत में होता है जो अच्छा किस्म का है, ठीक है। भारत सात नंबर पे आता है, कितने नंबर पे कॉफ़ी उत्पादन में आता है? सात नंबर स्थान आता है। लेकिन एक नंबर पे आपका आएगा ब्राज़ील। कौन आएगा? ब्राज़ील आएगा, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। ये सिंचाई हो गया, सिंचाई के क्षेत्रफल के यहाँ पे ये नहीं होगा, ठीक है। ब्राज़ील सबसे प्रथम स्थान पर आता है कॉफ़ी में, ठीक है। एक और चीज़ यहाँ पे सस्य गहनता किसे कहते हैं, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, आपको थोड़ा सा जूम करके बता दें। सस्य गहनता तो देखिए एक ही खेत में एक साल में, कितने साल में, एक साल में एक से ज़्यादा फसल उपजा ले रहे हैं तो उसी को सस्य गहनता कहते हैं। मान लीजिए कि तीन महीने में कौन और फसल था, काट के हटा दिए, तीन महीने में और काट के, ऐसे करके एक साल में दो या दो से अधिक फसल अगर उपजा ले रहे हैं तो उसी को सस्य गहनता फसल कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, तो अगला क्वेश्चन है कि भारत में किस प्रकार की कॉफ़ी उपजाई जाती है? अरेबिका, यही एक कॉफ़ी देख लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है भूमि निम्नीकरण, माने भूमि में उपजाने की शक्ति खत्म हो जाती है जब भूमि का निम्नीकरण होता है, तो क्या कारण है? तो लवणता। क्या कारण है? अलवणता, यानी लवणता यानी कि जमीन में नमक की मात्रा बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? तो ज़्यादा पानी के कारण। क्या होता है? ज़्यादा पानी में ज़मीन भींगा हुआ रहेगा तो इसमें लवणता बढ़ जाता है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, थोड़ा तबीयत खराब चल रहा है बाबू, सेशन को शेयर करते रहिए आपको, क्योंकि आपका एग्जाम एग्जाम तो नहीं रुकेगा ना, तबीयत खराब बहाना चल सकता है लेकिन एग्जाम में there is no any बहाना। फल एवं सब्जी प्रदेश का विस्तार भारत के किस देश में हुआ? तो सबसे ज़्यादा फल पता है हिमाचल प्रदेश में होता है, आपको पता होना चाहिए। सेब, सेब सुने हो ना, फल वगैरह सब ये हिमाचल प्रदेश ठंडा इलाका में होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भू उपयोग संवर्ग नहीं है? भू उपयोग, तो ये देखिए यहाँ पे भूमि उपयोग होता है, यहाँ निवल मतलब होता है जहाँ सबसे ज़्यादा फसल उपजता हो, कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, लेकिन सीमांत भूमि ये आपका आंसर हो जाएगा। तो कौन सा आंसर हो जाएगा आपका? आपका आंसर हो जाएगा इसमें बी आंसर, सीमांत भूमि। चलिए इसको याद करने का एक और ट्रिक बता दें, सुनिए ध्यान से, यही क्वेश्चन रहेगा। तो यहाँ पे भी देखिए तो सीमांत में यहाँ भी बिंदु डाला गया है और यहाँ पे देखिए तो सवर्ग में और सीमांत में भी डाला गया है, तो इससे भी आप ट्रिक लगा सकते हैं। अब आइए क्रांति, तो बहुत सारा यहाँ नीली क्रांति, नीली, नीली मतलब क्या होता है? पानी नीला होता है ना, तो पानी वाली क्रांति का मतलब होता है जिसमें मछली ज़्यादा हो जाए, तो मछली पालन से संबंधित है नीली क्रांति। अब एक और क्वेश्चन पूछेगा श्वेत क्रांति क्या है? तो अधिक दूध बढ़ जाना श्वेत क्रांति कहलाता है, ठीक है। चलिए उत्तर पूर्वी भारत, उत्तर पूर्वी का मतलब होता है ऊपर उत्तर, अब पूरब इस साइड होता है, माने इस साइड के इलाका की बात कर रहा है। तो उत्तर पूर्वी भारत में जो खेती होता है स्थानांतरित, स्थानांतरित कृषि का मतलब होता है कि एक जगह खेती की है खूब बढ़िया से और फिर उस खेत को छोड़ के दूसरा स्थान बदल दे, उसी को स्थानांतरित कृषि कहा जाता है। तो कहिएगा सर फिर इस खेती का क्या होता है? तो यहाँ पे जितने भी जंगल फिर दोबारा उपजते हैं तो काट उट के जला दिया जाता है, दो तीन साल के लिए खेती यहाँ छोड़ करके दूसरे जगह, फिर दूसरे जगह, फिर दूसरे जगह, ऐसे किया जाता है, ठीक है। तो उत्तर भारत में उस खेती को झूम खेती कहते हैं और लदांग भी कहते हैं, लेकिन लदांग इंडोनेशिया में कहते हैं। कहाँ पे? इंडोनेशिया। आपको भारत की बात किया है तो झूम खेती हो जाएगा, झूम झूम के खेती करो इधर से उधर। देखो तो यहाँ पे कितना अच्छा खेती कर रही है नागिन की तरह, यहाँ देखो। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सिंचित क्षेत्रों में भूनिम्नीकरण, भूनिम्नीकरण फिर समझ ना, तो वही हो जाएगा मृदा लवणता, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला हो जाएगा क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिए। शुष्क कृषि माने सूखा हुआ जमीन में कौन सी फसलें नहीं बोया जा सकता है? थोड़ा बहुत मूंगफली भी हो जाएगा, ज्वार भी हो जाएगा, रागी भी हो जाएगा, गन्ना तो बिना पानी का नहीं होगा, शुष्क में तो कभी होगा ही नहीं, तो यही नहीं हो सकता है गन्ना यानी ईख। चावल भी नहीं हो पाता है, हाइब्रिड वाला आ गया, एच वाई बी मतलब हाइब्रिड जो ज़्यादा उत्पादित होता है। विश्व में निम्नलिखित देशों में से किस समूह में गेहूं और चावल का हाइब्रिड यानी कि एच वाई बी विकसित हुआ है हाइब्रिड, तो आपको बता दें यहाँ लिख भी दिए हैं आंसर, मैक्सिको और फिलीपीन, ये दो जगह हम आपको क्या होता है सबसे ज़्यादा हाइब्रिड की बीजें रोपी जाती हैं। तो ये आपको समझ में आया होगा और क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब आप कमेंट में बाबू जो क्वेश्चन बोल रहे हैं उसका आंसर दीजिए, ठीक है। सबसे ज़्यादा कॉफ़ी कहाँ होता है?
सबसे ज़्यादा मूंगफली कली को रात में लाओ, याद है ना, मूंगफली कहाँ होता है, दूसरा क्वेश्चन। और तीसरा क्वेश्चन, कपास सबसे ज़्यादा कहाँ होता है। चौथा क्वेश्चन, गन्ना का कटो सॉरी गन्ना सबसे ज़्यादा कहाँ होता है। ये चार क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेसन में अगले लेसन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।